Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में Remainder Theorem पे बेस्ड जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम में उनको आज हम डिस्कस करेंगे। इस क्वेश्चन इस वीडियो में लगभग हम पाँच से छः क्वेश्चन करेंगे, जो जो भी आपके डाउट हैं सारे क्लियर हो जाएंगे। इससे पहले हमने Remainder Theorem के और भी जो टफ क्वेश्चन पूछे गए हैं, मैंने वीडियो पहले ही अपलोड कर दिया था, आप उसको भी जाके चेक कर सकते हो, जो कि सारे डाउट हैं आपके बिल्कुल क्लियर हो जाए। ओके, फर्स्ट वीडियो में कुछ लोगों के डाउट थे, उसको डाउट को क्लियर करने के लिए और जो अभी रिसेंटली एग्जाम में जो पूछे गए हैं तो उन क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। जो लोग तैयारी कर रहे हैं सभी लोगों का बेनिफिट होना चाहिए। ये क्वेश्चन numbersystem से एक ऐसा टॉपिक आपके हर एक एग्जाम में कंटिन्यू लगातार पूछा जा रहा है। सीटेट हो, REET हो, SSC CGL हो, अब तो यूपीएससी 2021 में भी पूछा गया था। हम इस वीडियो में सारे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और RAILWAY NTPC में तो ये कॉमन सी बात है। ओके, तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन दोस्तों आपका है कि थ्री की पावर 98 को पाँच से विभाजित करने पर शेषफल प्राप्त होगा। क्या शेषफल आपका निकल के आएगा जब आप थ्री की पावर 98 को फाइव से डिवाइड करोगे? ओके, ये क्वेश्चन आपसे CTET 2015 और REET 2016 में पूछा गया है। तो आपके चारों ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे होंगे। ठीक है, नाउ देखिए सबसे पहले ध्यान रखना, अगर कोई भी नंबर डिवाइड करने के लिए बोला जाए और जिससे हमें डिवाइड करना है वो नंबर हमारा क्या हो, प्राइम नंबर हो। जैसे कि इस क्वेश्चन में बोला गया है हमें फाइव से डिवाइड करना है, डिवाइड किससे करना है, फाइव से, और फाइव क्या है हमारा प्राइम नंबर है। जब भी आपका प्राइम नंबर से डिवाइड करने के लिए बोला जाएगा तो आपको क्या करना है, उसमें फाइव से छोटे नंबर से, यानी कि फाइव से छोटा नंबर क्या होता है फोर, एक नंबर छोटे से, और गिवन नंबर की पावर में आपको डिवाइड करना है। ठीक है, चलिए मैं समझाता हूँ। पहले मैं क्या कर रहा हूँ, नंबर लिख रहा हूँ यहाँ पे थ्री का पावर नाइन्टी एट, ये आपका यहाँ पे नंबर गिवन है। ठीक है, मैंने क्या बोला, अगर हमें प्राइम नंबर से डिवाइड करना है, प्राइम नंबर क्या है फाइव, तो फाइव से डिवाइड करने के लिए बोला जाएगा जस्ट इससे एक डिजिट कम करके, ठीक है, एक नंबर कम करके उसी नंबर से गिवन पावर में आपको डिवाइड करना है। पावर क्या थी 98, 98 को हमें फोर से डिवाइड करना है। अगर सेवन होता तो मैं सिक्स से करता, प्राइम नंबर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अगर थ्री होता तो मैं टू से करता, ठीक है। नाउ तो देखिए फोर से आप डिवाइड करिए, फोर टू ज़ा एट, यहाँ आपका वन बचा और एट ऊपर से आ जाएगा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, यानी कि इसमें जो रिमाइंडर आया वो आपका आ गया टू। मैंने क्या बताया, प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर से एक कम नंबर से आप डिवाइड करिए गिवन पावर में, जो भी आपका रिमाइंडर आएगा गिवन नंबर के ऊपर लगा दीजिए। अब जो पावर है वो रिप्लेस होके हो जाएगी आपकी थ्री की पावर टू। ओके क्लियर, उम्मीद है यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। नाउ थ्री का स्क्वायर आपका दोस्तों कितना होता है नाइन। बस अब कुछ नहीं करना, डिवाइड किससे करना था फाइव से। अब आप डिवाइड कर दीजिए। जब आप फाइव से डिवाइड करोगे तो देखो मैं करके दिखा दे रहा हूँ डिवाइड। अब तो सिंपल क्वेश्चन है, फोर आंसर आएगा, ठीक है। फाइव वन जा फाइव, और नाइन में से फाइव गया आपका बचा फोर, यानी कि जो आपका यहाँ पे रिमाइंडर होगा दोस्तों वो होगा फोर। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट ऑप्शन है वो यहाँ पे ए सही हो गया है। उम्मीद है सब कुछ क्लियर हो गया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो आगे काफ़ी क्वेश्चन करेंगे, सारा क्लियर हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जिसमें सबसे ज़्यादा डाउट था, कमेंट में पूछा भी गया था इसको एक्सप्लेन करने के लिए। तो चलिए ये क्वेश्चन मैंने डाला हुआ, ये क्वेश्चन आपसे SSC CGL 2011 में आपसे पूछा गया है। तो क्या है, थ्री का पावर ट्वेंटी वन को फाइव से विभाजित करने पर शेषफल क्या प्राप्त होगा, ठीक है। सबसे पहले वही पैटर्न में क्वेश्चन को यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है। थ्री की पावर ट्वेंटी वन डिवाइड किससे करना, फाइव से। फाइव क्या आपका प्राइम है, प्राइम होगा तो जस्ट एक नंबर कम करके उसी से डिवाइड करिए पावर को। फाइव से कम क्या होगा, फोर, ठीक है, एक नंबर कम कर लिया फोर, और फोर से हमें पावर को डिवाइड करना है, ठीक है। पावर क्या हमारी ट्वेंटी वन, और डिवाइड करिए फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, आपका रिमाइंडर कितना आ गया यहाँ पे आ गया वन, ठीक है। नाउ जो रिमाइंडर आ गया, गिवन नंबर की पावर अब लगा दीजिए ट्वेंटी वन के प्लेस पर पावर हो गई आपकी वन। जो भी रिमाइंडर आया अब आपकी पावर कितनी हो गई, वन हो गई, ठीक है। थ्री की पावर वन आपका होता है थ्री। अब बस आप डिवाइड कर दीजिए, थ्री को डिवाइड करना है फाइव से, ठीक है। थ्री को हमें किससे डिवाइड करना है, फाइव से। डिवाइड तो होगा नहीं, नहीं जाने का जीरो, तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा हमारा थ्री। जो भी नंबर होता है मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। नाउ हमें थ्री को डिवाइड करना है फाइव से, अगर नीचे वाला नंबर बड़ा हो तो न्यूमरेटर ही आपका आंसर होता है बस, ठीक है। हमें डिवाइड करना हो, ऊपर वाला नंबर छोटा हो तो ऊपर वाला ही आपका रिमाइंडर होता है, यानी कि जो इसका जो करेक्ट आंसर हो गया वो आपका यहाँ पे थ्री हो गया। उम्मीद है आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगली ट्रिक की तरफ, ठीक है। प्राइम वाले की बात होगी, प्राइम से अगर डिवाइड करना है तो आपको ये ट्रिक अप्लाई करना है, अगर प्राइम ना हो तो फिर कैसे करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नाउ अब देखिए काफी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट अब यहाँ से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, कॉन्सेप्ट आपका निकल जाएगा, ठीक है। नाउ देखो अब क्या है, ये क्वेश्चन आपसे UPSC CSAT 2021 में पूछा गया, देख लीजिए। क्वेश्चन था आपका, यदि थ्री की पावर 2019 को 10 से विभाजित किया जाता तो शेषफल क्या प्राप्त होगा। आपको चार ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। तो चलिए कैसे करते हैं इन क्वेश्चंस को, जब हमारी प्राइम से डिवाइड ना करना हो, यहाँ पे किससे डिवाइड करना है, टेन से, ठीक है। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले वही, सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ किसको, क्वेश्चन को, ठीक है। सबसे पहले मैंने क्वेश्चन यहाँ पे लिख लिया है। नाउ अब देखो ध्यान से समझना, गिवन नंबर की पावर क्या है आपकी 2019, गिवन नंबर की पावर क्या है आपकी 2019, ठीक है। प्राइम की बात पहले कर चुका हूँ, ये ध्यान से समझना अगला आपकी जो कॉन्सेप्ट है, ठीक है। नाउ अगर गिवन नंबर की पावर आपकी ऑड होती है, क्या होती है, ऑड। अगर गिवन नंबर की पावर आपकी क्या हो, ऑड हो, तो उस पावर को हम रिप्लेस करेंगे किससे, वन और थ्री से। बोलो किससे करेंगे, वन और थ्री से। समझ आ गया। अगर पावर आपकी क्या होती, इवन, क्या होती पावर आपकी? इवन। तो हम रिप्लेस करते हैं उस पावर को किससे? टू या फिर फोर से। ओके, तो चलिए कॉन्सेप्ट को यहाँ पे फॉलो करते हैं। जो आपकी पावर थी वो क्या थी? 2019, और 2019 आपके क्या होता है नंबर? ऑड नंबर होता है, ठीक है। ऑड इवन तो आते होंगे, ये मैं समझाने वाला नहीं हूँ इसमें, ठीक है। उम्मीद करता हूँ इतना तो बेस आपका सबका क्लियर होगा, ठीक है। 2019 आपका क्या है? ऑड नंबर है। ऑड है तो रिप्लेस किससे करेंगे भाई? रिप्लेस करेंगे वन और थ्री से। अब इस पावर को आप लिख लीजिए थ्री की पावर वन। थ्री की पावर वन कितनी होती है? थ्री। ओके, थ्री की पावर वन थ्री हो गया। हमें डिवाइड किससे करना है? टेन से, ठीक है। डिवाइड किससे करना है? टेन से। क्या बताइए ये डिविजिबल वाली कंडीशन में है? नहीं है। टेन से थ्री डिवाइड हो ही नहीं सकता, ठीक है। ऊपर वाला कॉन्सेप्ट मत करना, मैंने बोला थ्री आंसर हो जाएगा, नहीं, वो सिर्फ प्राइम में ही फॉलो होगा, इसमें नहीं होगा, ठीक है। अब टेन से डिविजिबल वाली कंडीशन में नहीं आया तो फिर क्या करेंगे आप? अभी हमने बताया था ऑड के प्लेस, अगर ऑड पावर है तो वन रखेंगे, वन से तो हमारी बात बनी नहीं। अब क्या रखेंगे यहाँ पे? थ्री। तो थ्री का पावर आप लिखोगे यहाँ पे थ्री, जो आपका होता है ट्वेंटी सेवन, और ट्वेंटी सेवन को डिवाइड करिए किससे? टेन से, तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा भाई? सेवन। देखो करके मैं दिखा देता हूँ, डिवाइड। ओके, नाउ देखो टेन से डिवाइड करिए इसको, ट्वेंटी सेवन को टेन टू ज़ा ट्वेंटी, आपका कितना बचा? सेवन। तो सेवन ही आपका यहाँ पे रिमाइंडर हो गया दोस्तों। रिमाइंडर क्या हो गया? सेवन। ऑप्शन कौन सा सही हो गया? ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे सही हो गया है। उम्मीद है आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। तो चलिए बात करते हैं अगली वीडियो में, अगले क्वेश्चंस में, ठीक है। ऑड के लिए इवन की भी बात करेंगे। इवन का देखो फोर की पावर नाइन्टी सिक्स आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगर कोई भी डाउट है तो प्लीज़ वीडियो का वापस से प्ले कर लीजिए, अदरवाइज अभी बाकी बचे हुए क्वेश्चन को देख लीजिए, सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन आपका है 29 की पावर 75 को 28 से विभाजित करने पर शेषफल कितना प्राप्त होगा। ये क्वेश्चन आपसे यूपी टेट 2015 में पूछा गया है। तो देख लीजिए कैसे करेंगे। हमें क्या करना है, 29 की पावर 75 को डिवाइड किससे करना है, 28 से। इसको हम ऑड इवन से भी लगा सकते हैं इस क्वेश्चन को, ठीक है। वो मैंने आपको समझा दिया है, पावर इसकी ऑड है तो आप उससे कर सकते हो, लेकिन अब मैं इस क्वेश्चन को Short Trick से बताने वाला हूँ, देखते ही आप आंसर बता दोगे इसका। तो देखिए कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है, किससे हमें डिवाइड करना है, 28 से। किसको डिवाइड करना है, 29 को। अगर हमें जिस नंबर से डिवाइड करना है और किसमें करना है, उन दोनों का डिफरेंस क्या रहता है, वन। क्या रहता है, वन। वन रहता है। तो क्या लिखना है आपको, 28 से 29 को डिवाइड करूंगा तो कितना बचेगा, वन बचेगा ना। वन की पावर लगा दीजिए 75, बस आपका आंसर आ गया। वन की पावर कुछ भी हो, आंसर हमारा वन ही होता है, ठीक है। अगर गिवन नंबर को डिवाइड करना है किसी नंबर से जिससे बोला गया है, उन दोनों का डिफरेंस कितना हो, वन हो या माइनस वन हो, डजेंट मैटर, ठीक है। उसकी पावर आप लगा दीजिए, वही आपका आंसर हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे क्या हो गया सही, ऑप्शन बी। कुछ भी नहीं करना, ऑड इवन से भी कर लीजिए, उससे भी आंसर आएगा, लेकिन ध्यान रखना है डिफरेंस अगर वन होगा तो आपका आंसर सिर्फ वन ही होगा, उसकी पावर आप लगा दीजिए, वही आपका सही हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए ये क्वेश्चन आपका है किसके लिए, इवन पावर के लिए। ऑड के लिए हमने डिस्कस कर दिया ना सब कुछ। नाउ गिवन नंबर को मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। गिवन नंबर क्या है, फोर की पावर नाइन्टी सिक्स को डिवाइड करना है सिक्स से, तो बताइए शेषफल कितना आएगा। ये क्वेश्चन आपसे एच टेट 2014 में पूछा गया है, देख लीजिए कैसे करेंगे। 96 आपका क्या है भाई, बोलो जल्दी से, 96 क्या है। मैं यहाँ पे इवन ही लिख रहा हूँ, देखो दिमाग में सीधे वही चल रहा है क्वेश्चन, ठीक है। 96 कर लीजिए इसको, ठीक है। 96 आपका क्या है, इवन। 96 क्या है आपका, इवन। इवन होता है तो क्या प्लेस करेंगे हम, पावर पे टू या फोर। क्या लिखेंगे, पावर को रिप्लेस किससे करेंगे, टू या फिर फोर से। तो नाउ सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे टू की पावर टू। मैंने पावर को किससे रिप्लेस कर दिया, टू से। और फोर की पावर टू कितना होता है, सिक्सटीन। सिक्सटीन को डिवाइड करिए सिक्स से, भाई डिविजुअल वाली कंडीशन में आ गया, ठीक है। नाउ अब आप यहाँ पे डिवाइड कर लीजिए सिक्स से, तो सिक्स से करेंगे सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, माइनस करिए फोर आ गया। भाई इसका भी जो आंसर है वो देखो फोर आ गया। इसका जो ऑप्शन है इसका भी बी सही होगा यहाँ पे। उम्मीद है आपको सब कुछ समझ आ गया होगा, ठीक है। अगर फोर की पावर टू रखने पे सिक्स से डिविजिबल वाली कंडीशन में नहीं आता तो फिर मैं क्या रखता, फोर रखता, ठीक है। नाउ अगला क्वेश्चन देखिए, अगला भी हम देखते ही इसका आंसर बता देंगे भाई। देखो क्या है, शेषफल ज्ञात करिए, ठीक है। फोर्टी की power twenty eight upon twenty nine, ये क्वेश्चन आपसे एसएससी में पूछा गया है। नाउ ऐसे क्वेश्चन को कैसे करेंगे, आप ऑड इवन लगा लीजिए, उससे भी आंसर आ जाएगा। लेकिन इतना ध्यान, इतना टाइम क्या होता है हम पे ध्यान देना है क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट पे क्या पूछा गया। देखिए याद रखिए कोई भी नंबर हो, जैसे यहाँ पे क्या फोर्टी है, ठीक है, अपॉन में क्या हो, प्राइम नंबर हो, अपॉन में क्या हो, प्राइम हो। ट्वेंटी नाइन क्या है, प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर है ट्वेंटी नाइन। ट्वेंटी नाइन से जस्ट एक नंबर कम पावर होनी चाहिए गिवन नंबर की। ट्वेंटी नाइन से एक कम ऊपर है ना ट्वेंटी एट, गिवन नंबर की पावर क्या है, जिससे हमें डिवाइड करना है सिर्फ उससे एक कम है। कॉन्सेप्ट देखो यहाँ पे फॉर्मेट थ्योरम क्या बोलती है, कोई भी नंबर है उसे हमें डिवाइड करना है किसी भी प्राइम नंबर से, उस नंबर से एक कम नंबर ऊपर पावर में हो तो उसका आंसर वन आता है। तो इसका देखिए देखते ही हम आंसर बता देंगे, ऑप्शन इसका डी सही हो गया है। ओके, उम्मीद है आपको सेशन बहुत पसंद आया होगा। तो चलिए पसंद आया तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। ओके, अपने दोस्तों को चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो भी न्यू स्टूडेंट्स हैं जो हमसे जुड़े हैं। ओके, और बेल आइकन को भी साथ साथ ऑन कर दीजिए हमारे चैनल के, जो कि आने वाले नोटिफिकेशन है वीडियो का सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, take care and wait for the next video. जय हिंद।